चतरबुर जिली के महराजपुर थाना शेतर के गराम पुत्री में 17 नवंबर को मतदान पिक्रिया के दौरान गाउं के ही कुछ लोगों के बीच वाद बिबाद हो गया था। इसी वाद बिबाद के चलते एक यूवक पर हमला किये जाने की घटना सामने आई है। थाने में रिपोर्ट करने के साथ ही पीडित यूवक ने एस पी आफिस में शिकायत या विदन दे कर कारवाही किये जाने की मांगी है। पीडित यूवक महेश अहरवार निवासी पुत्री ने बताया कि मतदान दिवस को गाउं के रोहित सिंग का किसी बात को लेकर उसके पिता भालू अहरवार के साथ वाद विबाद हो गया था और उसे बीच बचावकर मामले को सांध करा रहा था। अगले दिन जब महेश अपने खेत पर जा रहा था तबी रोहित सिंग ने डंडे सो उसकी उपर हमला कर दिया। इस हमले में महेश का हाथ फ्रेक्चर हुआ है। महराजपुर थाने में शिकायत करने के बाद ही महेश ने मंगलवार को पुलिस अधिक्चक कारेले में आवेदन देकर रोहित सिंग पर कारवाही किये जाने की मांग की है। इसके बाद वहां से सांती हुए। फिर हम खेत पे गए पाइप फेला रहे थे पानी वाली। तो वहां पर आया हाथ में डंडा लेके बोला साले चमरा तेरे बहुत भाव बढ़ गए हैं। तेरे भाव उतारने हैं। मैंने उहां पर भी उसको माना किया गाली देने को। तो उसने डंडे से मार पीट की मेरे दाए हाथ की कलाई पर हैक्चर हो गया हाथ। महाराजपुर्थाने में FIR भी किया। SP साब के हाँ है क्या चाहिए। SP साब के हाँ हमने आवेंदन दिया है हमें नयाय मिलने चाहिए उसको सजा मिली चाहिए।